आज हम इस वीडियो में प्रदुषण की प्रकाण के बारे में जानने वाले हैं प्रदुषण क्यों और कैसे होता है यह भी जानने वाले है प्रदूशन्द का असर पूरी पुच्वी के साथ उस पर रहने वाले मनुष्य, जीव जन्तु और पेड़ पोदो पर भी होता है प्रदूशन्द का मतलत क्या इसका जवाबे परियावरण में हानी करक और दुशित पदार्तों के प्रवेश के करण वातावरण में जो दोश उत्पादन होता है उसे प्रदूशन्द कहते हैं प्रदूशन्द का अर्थ हवा, पानी, मिट्टी, आली का अवांचित द्रव्य से दुशित होना वैसे तो प्रदूशन के बहुत प्रकारें पर आज हम इस वीडियो में पाच मुख्य प्रकार के बारे में जानने वाले हैं जैसे की वायू प्रदूशन, जल प्रदूशन, भूमी प्रदूशन, प्रकाश प्रदूशन और ध्वनी प्रदूशन तो चलिए हम इस प्रदूशन के प्रकार को एके करके समझते हैं कि इव सारे प्रदूशन होते कैसे हैं और इस सारे प्रदूशन का क्या असर होती तब से पहले हम वायू प्रदूशन को जानते हैं वातावरण में रसायन तता अन्य सुक्ष्म कोणों के मिश्रण को वायू प्रदूशन कहते हैं। वायू प्रदूशन कार्बन मोनो उक्साइड, सल्फारडा उक्साइड, प्लोरो फोरो वार्बन और उद्योग और मोतर वाहनों से निकलने वाले नाल्ट्रोजन उक्साइड जिसे प्रदूशकों से वायू प्रदूशन होता है। वायू प्रोदूशन सबसे ज़्यादा फैलाने में मोबाइल और गारिया बनाने वाली कंपोनियों का हाथ है, जो कि सबसे ज़्यादा कार्बान डॉकसेड हावा में छोड़ते हैं। वायू प्रोदूशन से पेड़ पौदे, पशुओं और मनुष्चों की स्वास्त पर भी बुरा असर पढ़ रहा है, जैसे कि श्वास रोक, चब्डी के रोक, अन्धापन, दिल और फिफडे की बीमारी, कैसर जैसे अनेक बीमारिया वायू प्रोदूशन के कारण हो रही है और तो और पेड़ पौदे मर रहे हैं, जैसे पुत्वी से ऑक्सिजन की मातरा भी घट रही है WHO यानि World Health Organization की रिपोर्ट की मुताविद, हर साल 70 लाग लोग वायू प्रोदूशन के कारण मर रहे हैं यानि 800 लोग प्रती घंटे या 13 लोग प्रती मिनिट के नुसार वायू प्रोदूशन के शिकार में आकर मर जाते हैं जिनमें से 40 लाग लोग एशिया फैसितिक के शामिल है, जिनमें हमारा भारत देज़ भी आता है अब भी हम जल प्रदुशन के बारे में जानते हैं कारखानों या अन्य किसी भी तरव हानी कारख रसायन पानी में, नदी में, तलाव में या समुद्र में छोड़े जाते हैं इसी कारण सारा पानी दुशित हो जाता है इसे जल प्रोदुशन के कारण जो हानी के रख घ्यास, धूल और कंड बारिश के पानी में घुल जाती है जिसे हम ऐसे डिक रेंग कहते है यह आमलिय वर्षा की कारण भी जल प्रोदुशन की मात्रा बढ़ जाती है पैट्रोल और डीजल का आयात मेरियात समुद्र मारग से करना यह जल प्रोदुशन का सबसे बड़ा कारण है यानि पैट्रोल और डीजल को लेके जाते वक्त रिशा होना यानि बुन बुन गिरना या फिर वह जाच दुरगचना गर्ष्ट होके समुद्र में समा जाना जिस से समूद्र प्रदुशित हो जाता है जिसमें समूद्री जान और मर जाते हैं। विकिपडिया के रिपोर्ट के अनुसार जल्प्रदुशन के कारण, लगबग प्रती वर्ष 51,000,000 लोग यानि प्रती दीन 14,000 लोग जन्प्रदुशन के चपेड में आके मर जाते हैं जिसमें 580 भारतियों लोग प्रती मेने जल प्रोदूशन के कारण मर जाते हैं जल प्रोदूशन का सबसे ज़ादा यानि 90 प्रतिशत असर चेन के सेरों में होता है क्योंकि चेन में सबसे अधी जल प्रोदूशन होता है अब ही हम भूमी प्रदुशन के बारे में चांगते हैं जमीन पर यदि भहुत दिनों से फोस कच्रा इकाटा हुआ है तो हुआ जमी दुशित हो जाती है और तो और खेत में जरूरत से ज़्यादा कितक नशक पदार्था का इस्तमाल भी उस भूमी को दुशित कर देता है यानि भूमी की जगह सडने को भूमी प्रदुशन कहते है पूरे भूमी का पच्चास प्रतिशत इस्ता खेती और पदार्था का उब्चाव करने में उप्यों किया जाता है आज जिस गती से विश्व एम भारत की जनसंक्या बढ़ रहे है इन लोगों के भूजन की व्यवस्ता करने के लिए भूमी को ज़रूरत से ज़्यादा शुशन किया जा रहा है जिसके परिणाम सरुप आज भूमी की पोशक शम्ता कम होती जा रही है पोशक शम्ता बढ़ाने के लिए इसमें पिटग नाशकों का जम कर इस्तमाल किया जा रहा है यानि भूमी प्रदुशन के कारणी आज हमें अच्छी सब्जिया और फल पोशक पत्वों से बढ़े नहीं मिल रहे है भूमी प्रदुशन के कारण उस भूमी के आसपास के सारे पेड़ पौदे जीवित नहीं रह पाते और यदि उस दूशित भूमी पर कोई रुक्षो होगा तो वो रुक्ष भी दूशित हो जाएगा और ना ही खाने के योग्य होगा आपको बता दू कि 89 प्रतिशत खाद्य पदाल तो भूमे के मिट्टी से ही हम सबको मिलते हैं अभी हम प्रकाश प्रदुशन के बारे में जानते हैं ज़रूरत से ज़्यादा त्यूर प्रकाश की चीजों का इस्तमल करना या बिना मतलब का ज़्यादा प्रकाश का उत्पादन करना उसे प्रकाश प्रदुशन कहते हैं प्रकाश प्रदुशन का ऐसा कोई ज़्यादा हानी करद प्रभाव तो पढ़ता नहीं है पर एक प्रभाव प्रकाश प्रदुशन से पढ़ता है जो ज़्यादा तर शहरी इलाकों में होता है शहरी इलाकों से हमें आस्मान में ज़्यादा सितारे नहीं दिखाई देते जबकि अगर आप जहां जनसंक्या कहूं या गाउ से आस्मान में देखोगे तो आस्मान में बहुत सारे सितारे दिखाई देते हैं इसकी वज़र वायू प्रदुशन भी है जो आस्मान को दुल्ला कर देती है अभी हम धुनी प्रदुशन के बारे में जानते हैं धुनी प्रदुशन किसी भी प्रकार के अनुपंगी शोर को धुनी प्रदुशन कहते हैं धुनी प्रदुशन के सबसे जाधा असर हुआ अज़्टे के नज़्डिक रहने वाले लोगों को होता है वर्ष पाचाज में भारत में कुल बहानों की संक्या 30 लाग थी और जब 2011 में सर्वे किया गया तब कुल वानों की संख्या लगब बाईस करोण हो गई यानि साथ साल में वानों की संख्या करिब करिब साथ गुना बढ़ गई यानि सोचिए जोनी प्रदुशन कितना बढ़ गया होगा जुनी प्रदूशन के करण बहुत से रोग भी होते हैं जैसे की उच्च रप्त चाप, प्रुदेरो, पच्छन तंत्र का विगर्णा, मानसिक तनाव ऐसे आनेग रोग होने के संभावना है और तो और जरुवत से ज़्यादा शोर शरबा के करण लोगों में निरोटिक मेंटल डिस ओरडर हो जाता है WHO यानि World Health Organization के नुसार शोर शरबा की मातरा 35 डेसिबेल से 45 डेसिबेल तब होने चाहिए यह मातरा दोनी प्रदूशन के लिए सामान्य माने जाती है एक हवाई जर जब उरता है तब उस हवाई जर का अवाद 120 से 140 डेसिबेल होता है सोचे कितना शोर होता रहेगा उसी प्रदूशन के सारे प्रदूशन के सारे प्रकार आपको अच्छे से समझ आए होगी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना हमारे और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए शुक्रिया देखें